हनुमान जी के भक्त भी बहुत होंगे यहाँ पर, है ना? तो एक बात मुझे बताना, हनुमान जी ने जब रावण की लंका जलाई थी, याद है? रावण की लंका जलाई थी ना उन्होंने तो उन्होंने स्ट्रेस में जलाई थी, एंशियस थे वो, उनके चेहरे पर मुस्कान और मुँह पे जय श्री राम, और क्या जला रहे हैं? रावण की लंका। किसी छोटे पर्सन की लंका नहीं, रावण की लंका जला रहे हैं और मस्ती से, क्योंकि क्या सोच रहे हैं, मैं तो राम जी को डेडिकेट करके ये काम कर रहा हूँ। ऐसी अगर आप भी हनुमान जी के भक्त हो सच्चे, तो क्या करो, ये CA FOUNDATION की जंग को लड़ो, लेकिन चेहरे पर थोड़ी मुस्कान रख के, मुँह पे जय श्री राम रख के, कि मैं जैसे भी कर रहा हूँ, राम जी जितना आपने सिखाया, जितनी आपने क्षमता दी है, to the best of my capacity मैं करूँगा, आगे रिजल्ट आप जानो। क्योंकि भगवान तो वैसे भी क्या कहते हैं, तू कर्म कर, फल की चिंता मत कर। और जिस दिन आपने अपना कर्म 100% किया होता है ना, उस दिन आप सच में चेक कर लेना, आपको फ़र्क नहीं पड़ता रिज़ल्ट से। अगर आपका रिज़ल्ट किसी वजह से अच्छा नहीं आया ना, लेकिन आपको पता है आपने अपनी जान लगाई थी, तो आपको ना मन में एक तसल्ली पता नहीं कहाँ से आ जाती है, आ जाती है कि यार मैं क्या करती, मैंने तो अपनी जान लगाई थी, अब नहीं आया रिज़ल्ट, नहीं आया, मैं क्या करूँ। वो तसल्ली अपने आप आ जाती है। और अगर आपने कम मेहनत करी होती है ना, आपके दिल से ना अपने आप आता है काश वो और पढ़ लिया होता, काश, क्योंकि आपके दिल को पता था काश का स्कोप है, है अभी पढ़ सकते थे। और जब आपने पूरी जान लगाई है तो आपके दिल को पता है कि मैं और कर ही नहीं सकती थी, मैं तो जितना कर सकती थी ना मैंने उससे ज़्यादा किया। तो जब आपका रिज़ल्ट आए तो दिल में ये तसल्ली हो कि मैंने अपना बेस्ट किया था, आगे अब जो भी रिज़ल्ट आया वो भगवान की मर्ज़ी, क्योंकि उनकी मर्ज़ी के बिना पत्ता भी नहीं मिलता, और होना वही है जो वो चाहेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन हमें अपना काम जो है वो 100% करना है।